सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube channel Adhyyan Guru और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाएं।
Hello and welcome to Adhyan Guru English. और आज हम करने वाले हैं फ्लेमिंगो का first chapter the last lesson by Alphonse Daudet. तो इस लेसन को पढ़ने से पहले सबसे पहले हम इसकी Theme पर नज़र डालते हैं। देखिए, ये बात मैं आपको हर बार बताता हूँ कि जब तक आपको किसी chapter की Theme पता नहीं चलेगी, आपको वो chapter सबसे वो chapter आपको अच्छे से समझ में नहीं आ सकता, आप उसके डेप्थ में नहीं जा सकते। तो किसी भी लेसन की डेप्थ में जाने के लिए आपको उसकी Theme का पता होना बहुत ज़रूरी है। तो हर लेसन की तरह इसकी भी अपनी एक कोई Theme है, जो कि सबसे पहले है impact of war on the lives of people, यानी लोगों के जीवन पर किसी युद्ध का, किसी वॉर का क्या इम्पैक्ट पड़ता है, किसी वॉर का क्या प्रभाव पड़ता है। सेकंड जो Theme है वो है इम्पोर्टेंस ऑफ ओन लैंग्वेज, यानी कि अपनी जो आपकी मदर टंग है, जो आपकी मातृभाषा है, उसका उसका क्या महत्व होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अबाउट the author, तो सबसे पहले हम इसमें ऑथर के बारे में पढ़ेंगे। अल्फो Alphonse Daudet 1840 to 1897 was a French novelist and short story writer. ठीक है, जो अल्फोंसो डोडेट हैं वो एक फ्रेंच नॉवलिस्ट हैं और एक शॉर्ट स्टोरी राइटर भी है। नॉवलिस्ट का मतलब होता है उपन्यासकार। His actual life his oh, sorry his actual experience of life at every social level and in the course of travels helped to develop his natural gifts. देखिए, जो भी एक्सपीरियंस उन्होंने अपनी लाइफ में लिए और जो भी ट्रैवल कर कर जो भी उन्होंने कुछ सीखा, इन इन सब ने जो है उनके लिखने के कौशल को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, जिसके कारण वो एक राइटर बन गए। देखिए, नेचुरल गिफ्ट का मतलब होता है यहाँ पर, यहाँ पर क्या अर्थ है नेचुरल गिफ्ट का? द वे ऑफ राइटिंग, लिखने की कला। During the Franco Prussian war which had a profound effect on his writing, he enlisted in the French army. देखिए, फ्रैंको प्रशियन वॉर के दौरान जिसका बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ा था उनकी राइटिंग पर। देखिए, प्रोफाउंड का मतलब होता है बहुत गहरा। तो फ्रैंको प्रशियन वॉर के दौरान जिसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था उनकी राइटिंग पर, और वो फ्रेंच आर्मी में भी रहे थे। France lost the war and his failing health forced him to go back to writing for the rest of his life. और देखिए, जो उनकी हेल्थ थी वो भी ख़राब हो, होती जा रही थी, जिसके कारण उन्होंने अपना बाकी बचा जीवन जो है वो लिखने में ही बिताया। वो आखिर में ही राइटिंग पर ही वापस चले गए।
Character sorry chapter sketch. The the Last Lesson is set in the days of the Franco Prussian War 1872 1871। देखिए जो The Last Lesson है वो फ्रैंको प्रशियन वॉर के दौरान सेट किया गया था, फ्रैंको प्रशियन वॉर के दौरान लिखा गया था। और जो ये वॉर था ये 1870 से 1871 तक चला था। देखो यहाँ फ्रैंको का मतलब क्या है, यहाँ फ्रैंको का मतलब है फ्रांस, और यहाँ प्रशिया के बारे में हम जानते हैं। देखिए प्रशिया जो है वो एक जर्मनी का एक स्टेट था, एक प्रोमिनेंट स्टेट था। तो जो ये जो ये वॉर हुआ था एक्चु ये एक्चुअल में ये जर्मनी और फ्रांस के बीच हुआ था, जिसमें जो था हुआ हुआ क्या था कि इसमें जो प्रशिया था, जो जो, जो जर्मनी था, उसने डिफीट कर दिया था, हरा दिया था फ्रांस को। Led by Bismarck Prussia defeated France. और प्रश और प्रशिया ने यानी कि जर्मनी ने फ्रांस को हरा दिया था। और देखिए बिस्मार्क कौन था? बिस्मार्क जो था प्रशिया का शासक था, वहाँ का रूलर था, जो कि इस जो कि इस वॉर को लीड कर रहा था। And the French districts of Alsace and Lorraine passed into Prussian hands, जिसके कारण क्या हुआ, जो फ्रांस के जो दो दो डिस्ट्रिक्ट थे अल्सेस एंड लोरेन, वो प्रशिया के हाथों में चले गए, यानी कि उन पर प्रशिया यानी कि जर्मनी का कब्जा हो गया। The two protagonists of the story M Hamel and Franz belong to Alsace. देखिए प्रोटागोनिस्ट का मतलब क्या होता है? प्रोटागोनिस्ट का मतलब होता है मेन कैरेक्टर, मुख्य किरदार जो निभाते हैं। जैसे कि किसी फिल्म में हमने देखा होगा जो हीरो होता है वो प्रोटागोनिस्ट होता है। तो इस chapter में जो है दो प्रोटागोनिस्ट हैं, यानी कि दो मेन कैरेक्टर हैं। पहला है एम हेमल और दूसरा है फ्रांस, जो कि अल्सेस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, वहाँ के रहने वाले हैं। M Hamel is a French language teacher at a school. जो एम हेमल है वो एक फ्रेंच लैंग्वेज टीचर हैं किसी स्कूल में, यानी कि उस स्कूल में जो है फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाते हैं। And Franz is one of his students, और जो फ्रेंड्स है वो उनका ही एक छात्र है, एक उनका स्टूडेंट है। The story revolves around how the war proves to be a life altering event for both. देखिए जो story है ये आपको बताएगी कि कैसे जो वहाँ पर जो वॉर हुआ था, कैसे जो युद्ध हुआ था, कैसे साबित होता है कि वो उनकी लाइफ को कैसे बदल देता है, यानी कि उस वॉर का क्या इम्पैक्ट पड़ता है उन दोनों की लाइफ पर, कैसे उनका उनकी जो लाइफ है वो कैसे चेंज हो जाती है।
अबाउट द कैरेक्टर्स, देखिए इसमें दो ही मेन कैरेक्टर हैं। पहला है फ्रांस, या आप इसको फ्रेंड्स भी पढ़ सकते हैं। He is a sensitive and honest school boy, बहुत ही सेंसिटिव और ईमानदार लड़का है। देखिए सेंसिटिव का मतलब होता है संवेदनशील, जिसको छोटी सी बात भी पिंच कर जाए। Who accepts his fault of ignoring his lessons, जो कि अपनी गलती को मान लेता है कि उसने उसने अपने लेसन को इग्नोर करके बहुत बड़ी गलती की। दूसरा कैरेक्टर है इसमें M Hamel. He is a sincere and strict teacher of the French language who is passionately patriotic. देखिए वो बहुत ही समझदार और जो है बहुत सख्त टीचर हैं फ्रेंच लैंग्वेज के। हु इज़ पैशनेटली पैट्रियोटिक, और जो कि बहुत ज़्यादा देशभक्त भी हैं। पैट्रियोटिक का मतलब होता है देशभक्त। He breaks down at the end of his last lesson, और कैसे वो अपने आखिरी, जब वो अपना Last Lesson पढ़ा रहे होते हैं तो Last Lesson के अंत में कैसे वो जो है रो रो कर अपना मतलब कैसे वो उदास हो जाते हैं, कैसे वही वो रो रो कर अपना नियंत्रण खो बैठते हैं। देखिए ब्रेक डाउन का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा उदास हो जाना या रो रो कर अपना आत्म जो है अपना आत्मनियंत्रण खो बैठना। Summary of the chapter. Franz is reluctant to go to school. Franz school जाने का बिल्कुल भी इच्छुक नहीं है। देखिए रिलक्टेंट का मतलब होता है अनिच्छुक, जो किसी चीज़ की इच्छा ना करे, इसे अनविलिंग भी कहते हैं। चलिए कहानी हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। Franz started Franz started for school very late that morning. देखिए स्टार्ट फॉर का मतलब होता है रवाना होना, कहीं पर जाने के लिए निकलना। So Franz started for school very late that morning. एक सुबह फ्रांज स्कूल के लिए बहुत लेट निकला। His French teacher M Hamel had announced that he would question the class on participles. और उसके फ्रेंच टीचर एम हेमल ने ये भी पिछली क्लास में बताया था कि वो पार्टिसिपल्स, वो अगली क्लास में पार्टिसिपल्स के बारे में सवाल पूछेंगे। देखिए पार्टिसिपल्स जो है वो एक ग्रामर का एक पोर्शन है, तो ये उन्होंने पिछली क्लास में बताया था कि वो बच्चों से इस chapter पर पार्टिसिपल्स पर कुछ सवाल पूछेंगे। Poor Franz did not know even a single word about them and was afraid of a scolding from his teacher. और बेचारा जो फ्रांस था उसको एक शब्द भी नहीं आता था पार्टिसिपल्स के बारे में, और बहुत ज़्यादा डरा हुआ था कि जो उसके जो टीचर हैं वो बहुत उसको डांटेंगे। अफ्रेड ऑफ का मतलब होता है डरा हुआ, स्कॉल्डिंग का मतलब डांट।
It was it was a bright sunny day and for a moment Franz thought of running away and spending the day outside. और जब फ्रांस स्कूल जा रहा था तो उस दिन बहुत ही अच्छी धूप निकली हुई थी और थोड़ी देर के लिए फ्रांस ने जो है वहाँ से भाग जाने की सोची और अपना सारा दिन बाहर ही बिताने के बारे में उसने सोचा। यानी कि वो उसका स्कूल जाने का उस वक्त बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, क्योंकि जो बाहर जो मौसम था वो बहुत ही अच्छा था, बहुत ही ब्राइट था, जिसके कारण वो स्कूल जाना जो है उसे बुरा लग रहा था। The chirping of birds and the marching of the Prussian soldiers was much more tempting than the rules of participles. देखिए, बाहर पक्षियों की चहचहाट और प्रशियन सोल्जर की जो मार्चिंग थी वो बहुत ज़्यादा उसको आकर्षित कर रही थी अपनी ओर उस पार्टिसिपल्स के रूल की तुलना में। देखिए, टेम्प्ट का मतलब होता है आकर्षित करना, ललचाना। However, However, Franz was able to fight the temptation and hurried off to school. Uh, किसी तरह से फ्रांस जो है उसने अपनी टें अपने टेम्पटेशन को यानी कि उस आकर्षण को अपने मन से हटाया और बहुत तेज़ी से स्कूल की तरफ भागा। देखिए, हरीड ऑफ का मतलब होता है बहुत तेज़ी से कहीं जाना। On his way to school Franz passed the town hall and noticed a crowd in front of the bulletin board. और जब वह अपने स्कूल जा रहा था तो वह रास्ते में टाउन हॉल से गुजरा। देखिए, टाउन हॉल होता क्या है? टाउन हॉल होता है ये एक बहुत बड़ी सरकारी बिल्डिंग होती है जहाँ पर जो है सरकारी कर्मचारियों के ऑफिस होते हैं। तो उसने वहाँ पर नोटिस किया कि वहाँ पर बुलेटिन बोर्ड के सामने एक बहुत बड़ी भीड़ लगी हुई थी। देखिए, उस समय था क्या कि टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा जो है एडवांस नहीं थी, तो जो भी कोई अगर न्यूज़ आती थी तो वो वहाँ पर एक जगह पर उस न्यूज़ को बता दिया जाता था, एक स्पेसिफिक जगह पर कि यहाँ पर जो है ये सूचना आने वाली है। तो हुआ क्या था कि for the past two years all the bad news had come from it. और पिछले दो सालों से इसी जगह से कोई भी अच्छी खबर नहीं आ रही थी, हमेशा दो साल से वहाँ पर जो है वो बुरी खबर ही सुनते आ रहे थे। And Franz thought about what the matter was this time. और फ्रांस ने सोचा कि आखिर क्या बात है, यहाँ पर इतनी भीड़ क्यों लगी हुई है। As he was hurrying past, और वो बहुत तेज़ी से जो है वहाँ से गुजरा। Watcher the blacksmith called out to him and said that there was plenty of time to reach the school. देखिए, तभी वहाँ पर एक ब्लैक स्मिथ है जो कि लोहार था, जिसका नाम वॉचर था, उसने उसको बुलाया, उसको आवाज़ मारी और कहा कि तुम्हारे पास स्कूल पहुँचने के लिए बहुत समय है।
देखिए यहाँ पर आखिर उसने ऐसा क्यों कहा कि स्कूल पहुँचने के लिए तुम्हारे पास बहुत समय है। रीज़न क्या था कि अब प्रशियन, जो अब जो प्रशिया है अब उसका यानी कि जर्मनी है, अब उसका जो है फ्रांस के जो दो, जो डिस्ट्रिक्ट हैं अल्सेस और लोरेंट, उन पर उनका कब्जा हो गया है। अब है क्या कि अब वहाँ पर जो भी रूल करेंगे वो जर्मनी के लोग करेंगे और वही उनके उनके अकॉर्डिंग जो है वहाँ पर पूरा एडमिनिस्ट्रेशन देखा जाएगा, प्रशासन को वही संभालेंगे। और अब स्कूल के अंदर जो है वहाँ पर भी जो है जर्मनी ही यानी कि जर्मन लैंग्वेज ही पढ़ाई जाएगी। तो इसलिए वॉचर ने ब्लैक इसलिए जो वॉचर था उसने उसको बुलाया और कहा कि तुम्हारे पास बहुत समय है स्कूल जाने के लिए, यानी कि अब स्कूल जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। Franz thought that he was making fun of him and reach the school panting. और फ्रांस ने सोचा कि वह उसका मजाक उड़ा रहा है। देखिए मेक फन ऑफ का मतलब होता है मजाक उड़ाना। और वह हाफता हुआ स्कूल पहुंचा। यहाँ पांट का मतलब होता है हाफना। एम हेमल्स स्ट्रेंज बिहेवियर। अब देखेंगे कि एम हेमल के अजीब बिहेवियर के बारे में। When Franz reached the school, he was very surprised to find that everything was quiet. जब फ्रांस स्कूल पहुंचा तो वह बहुत ज़्यादा हैरान हो गया यह देखकर कि वहाँ पर सब चीज़ बिल्कुल शांत थी, बिल्कुल हर चीज़ चुप थी। Usually when the school began there would be a great commotion and activity. देखिए यूजुअली का मतलब होता है आमतौर पर और कोमोशन का मतलब होता है शोर शराबा, हलचल। आमतौर पर जब स्कूल शुरू होता था तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर शराबा रहता था और और वहाँ पर स्टूडेंट्स कुछ ना कुछ एक्टिविटी कर रहे होते थे, कुछ ना कुछ काम कर रहे होते थे। Franz had often counted on the commotion to get to his desk unnoticed. देखिए गेट टू का मतलब यहाँ पर है पहुँचना और जो है काउंट ऑन का मतलब होता है मतलब निर्भर करना। Franz had often counted on the commotion to get to his desk unnoticed. और अक्सर जो है भाई फ्रांस अपनी इस, इस हलचल के बीच सीट पर पहुंच जाया करता था और कोई भी उस पर जो है कोई ध्यान नहीं देता था। But that day everything was as quiet as it was on a Sunday morning. लेकिन उस दिन हर चीज़ शांत थी, हर चीज़ चुप थी, जैसे कि संडे मॉर्निंग के दिन होती है, किसी इतवार की सुबह को होती है।
Franz noticed that all of his classmates were already in their seats and M. Hamel was walking up and down with his iron ruler under his arm. और फ्रेंड्स ने और फ्रेंड्स ने देखा कि उसके सभी जो क्लासमेट्स थे, जो भी उसके फ्रेंड्स थे, वो सभी पहले से ही अपनी सीटों पर बैठे हुए हैं और एम हैमल जो है आयरन रूलर को लेकर, यानी कि एक आयरन स्केल को लेकर जो कि उनके जो कि उनके बगल में था, वो उसको बगल में रखकर यहाँ वहाँ आगे पीछे चल रहे हैं। देखिए वॉक अप एंड डाउन का मतलब होता है आगे पीछे चलना या ऊपर नीचे चलना भी इसका अर्थ होता है। He had to open the door and reach his seat in front of everybody. उसको दरवाज़ा खोलना पड़ा और सबके सामने से गुजर कर वह अपनी सीट पर पहुंचा। He was blushing and was very frightened. देखिए ब्लश का मतलब होता है जो है शर्म से लाल पीला हो जाना और फ्राइटेंड का मतलब होता है डरना। वह इस बीच बहुत ही जो है उसको शर्म आ रही थी और वह बहुत ज़्यादा डरा हुआ भी था। What surprised and confused him more was that instead of scolding him, और सबसे ज़्यादा जो उसको जो हैरान कर दिया, उसको कंफ्यूज कर दिया, वो ये था कि एम हैमल ने उसको बिल्कुल भी उस दिन उसके लेट आने पर बिल्कुल भी नहीं डांटा, बल्कि इसके बजाय M Hamel spoke very kindly to him and told him to take his seat. और इसके बजाय एम हैमल ने उसे बहुत ही प्यार से बात की और उससे कहा कि जाओ अपनी सीट पर बैठ जाओ। Franz notices many unusual things at school. और उस दिन फ्रेंड्स ने स्कूल में बहुत सी अनोखी चीज़ें जो है नोटिस की। देखिए क्या होता है। After Franz had calmed down he noticed that M Hamel was wearing a special attire which he wore only on special occasions. जब फ्रेंड्स बिल्कुल शांतिपूर्वक अपनी सीट पर बैठ गया तो उसने देखा कि एम हैमल ने एक ख़ास तरह की पोशाक, एक ख़ास तरह की ड्रेस पहनी हुई है। देखिए अटायर का मतलब होता है यहाँ पर पोशाक, जो कि किसी जो है ख़ास मौक़ों पर पहनी जाती है। Which he wore only on special occasions, जो कि वो उन कपड़ों को किसी ख़ास अवसर पर, ख़ास मौक़ों मौक़ों पर ही पहना करते थे। The whole school was so strange and a seriousness prevailed in the atmosphere. देखिए स्ट्रेंज का मतलब होता है अजीब, अनोखा, और प्रीवेल का मतलब होता है छा जाना। उस दिन जो पूरा स्कूल था वो बहुत ही ज़्यादा अजीब था, मतलब बहुत अजीब लग रहा था उस वहाँ पर पूरे स्कूल में। And a seriousness prevailed in the atmosphere, और स्कूल के एटमॉस्फेयर में, स्कूल के वातावरण में एक अजीब सी सीरियसनेस, एक अजीब सी गंभीरता छाई हुई थी।
But what surprised and confused him most was to see the village people sitting quietly on the back benches. और जो सबसे ज़्यादा जो उसको मतलब कंफ्यूज कर दिया, उसको हैरान कर दिया, वो ये था कि उस दिन जो जो गांव के लोग थे वो भी चुपचाप अपनी सीटों पर बैठे हुए थे, जो कि इससे पहले कभी भी नहीं आते थे। They all looked very sad. वे सभी बहुत उदास लग रहे थे। द ऑर्डर फ्रॉम बर्लिन। देखिए बर्लिन से क्या ऑर्डर आता है, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बर्लिन है क्या। देखिए बर्लिन जो है वो जर्मनी की राजधानी है। Franz was still wondering as he observed the changes around him. Franz अभी भी बहुत हैरान हो रहा था as he observed the changes around him, क्योंकि वह अपने चारों ओर बहुत सी चीज़ें जो हैं वो ये महसूस कर रहा था कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा बदलाव आ गया है यहाँ पर। When M Hamel mounted on his chair and made the dreadful announcement, और जब एम हेमल जो है अपनी सीट पर बैठ गए। देखिए माउंट ऑन का मतलब क्या, माउंट का मतलब देखिए चढ़ना भी होता है, सवार होना भी होता है और इसका अर्थ बैठना भी होता है। और जब एम हेमल अपनी सीट पर बैठ गए तो उन्होंने एक जो है बहुत दर्द से भरी हुई बहुत भयानक जो है अनाउंसमेंट की। देखिए ड्रेडफुल का मतलब होता है भयानक, और अब वो भयानक अनाउंसमेंट क्या थी? He told the class that it was their last French lesson. और उन्होंने क्लास को ये बताया कि ये आज उनका आखिरी फ्रेंच लेसन होगा, यानी कि इसके बाद वो वहाँ पर कभी नहीं पढ़ाएंगे। The order had come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine and he would be leaving the school the next day. क्योंकि बर्लिन से जो है ऑर्डर आ गया है कि अल्सेस और लोरेन के स्कूल्स में जो है जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी और और अगले दिन उनको स्कूल भी छोड़ना पड़ेगा। These words were a shock to little Franz. इन सभी शब्दों ने लिटिल फ्रेंड्स को बहुत ज़्यादा जो है मतलब चकित कर दिया, हैरान कर दिया। Now he remembered the gathering at the town hall. अब उसकी समझ में आ गया था, अब उसको याद आ गया था कि टाउन हॉल के पास जो है इतनी भीड़ क्यों लगी हुई थी। देखिए गैदरिंग का मतलब होता है भीड़ और रिमेंबर का मतलब होता है याद रखना, तो याद करना। Franz was totally shocked by the sudden turn of events. अब फ्रांज पूरी तरीके से शॉक्ड हो गया इस जो जो भी अचानक से जो भी ये इवेंट हो रहे थे। He regretted not having learned his lessons when there was still time. देखिए रिग्रेट का मतलब होता है पछताना।
अब उसको बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा था कि उसने आखिर अपने लेसन्स को याद क्यों नहीं किया जब उसके पास काफ़ी समय होता था। यानी कि जब उसके पास समय था तब उसने अपनी पढ़ाई को बिल्कुल भी सीरियस नहीं लिया, बिल्कुल भी अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया। अब जब ये बर्लिन से ऑर्डर आ गया है कि अब जो है स्कूल्स में वहाँ पर जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी, तो अब उसको इस बात का पछतावा हो रहा है कि उसने अपने लेसन्स को आखिर याद क्यों नहीं किया। Now he will never be how he will never be able to learn them. अब वह इनको कभी भी नहीं सीख पाएगा। He had wasted his precious time away from the class. देखिए प्रीशियस का मतलब होता है कीमती। क्यों? क्योंकि उसने अपना बहुत ही ज़्यादा जो कीमती समय था वो गंवा दिया था क्लास से दूर रहकर। Engaging himself in useless activities like seeking birds eggs, going sliding on the Saar river and so on. बहुत ज़्यादा उसने अपना कीमती समय जो है वो जो है बिगाड़ दिया था, ख़राब कर दिया था, वेस्ट कर दिया था क्लास से दूर रहकर अपने आप को बेकार की एक्टिविटीज़ में लगाकर, जैसे कि पक्षियों के अंडे ढूंढने में और जो है जो सार रिवर है, सार नदी है, वहाँ पर स्लाइड करने में, और भी ऐसे कई सारी एक्टिविटीज़ थी जहाँ पर वो अपने आप को इंगेज रखता था, अपने आप को जो है व्यस्त रखता था और अपना समय बर्बाद करता रहता था और पढ़ाई की ओर ध्यान नहीं देता था। देखिए सीख का मतलब होता है ढूंढना और इंगेज का मतलब होता है अपने आप को किसी चीज़ में लगा लेना। His books which were a nuisance to him suddenly felt like old friends. देखिए न्यूसेंस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो आप आपकी सिरदर्दी का आपकी सिरदर्दी का कारण बने, यानी कि आपको परेशान करने वाली कोई चीज़ या परेशानी भी कह सकते हैं इसको। अब देखिए जो उसकी किताबें थीं जो कि पहले उसको जो है बहुत परेशान करती थीं, जो उसको जो कि वो ऐसा सोचता था कि वो किताबें जो हैं वो एक उसको केवल सरदर्द देती हैं, अचानक उसकी उसको ऐसा लगा कि मेरे पुराने दोस्त हैं, यानी कि अब अब उसको अपनी पुरानी किताबों से प्यार होने लगा। His feelings for his teacher too started changing. और जो भी फीलिंग्स थी उसके टीचर के प्रति वो धीरे धीरे बदलने लगी। क्यों? क्योंकि पहले वो अपने टीचर को जो है सनकी और चिड़चिड़ा समझते थे, लेकिन जब उन्होंने ये सूचना सुनी कि अब यहाँ पर जो है जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएंगी और कल जो है एम हेमल यहाँ से यहाँ ये जगह छोड़कर चले जाएंगे, तो एकदम वो बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट जो है, बहुत ज़्यादा फीलिंग्स जो है फ्रेंड्स के अंदर आने लगी अपने टीचर के प्रति।
The thought that M Hamel was the thought that M Hamel was going away and Franz would never see him again made him forget all about how cranky M M M Hamel was. और जब वो पहले ऐसे सोचा करता था कि ए, जो एम हैमल है वो बहुत ज़्यादा सनकी हैं, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हैं, और अचानक से जब उसने सोचा कि वह कभी भी अब अपने एम अपने टीचर को एम हैमल को कभी नहीं देख पाएगा क्योंकि एम हैमल जो है अब यहाँ से जा रहे हैं, तो वो सब चीज़ भूल गया। And Franz was feeling very sorry for him. और फ्रांस जो है बहुत ज़्यादा जो है मतलब बहुत ज़्यादा सॉरी फील करने लगा ये सोचकर कि जो भी फ्रांस जो भी एम हैमल थे, जो भी उसके टीचर थे, जब वो उनसे वो पढ़ाने पढ़ने के लिए कहते थे वो बिल्कुल भी उनकी तरफ ध्यान नहीं देता था। और कैसे जो वो एक गलत सोच थी अपने टीचर के प्रति वो सब कैसे दूर हो गई उसके दिमाग से, वो ये सब सोचकर बहुत ज़्यादा गिल्टी फील करने लगा। It was in honour of his last lesson that he had put on his fine clothes. देखिए पुट ऑन का मतलब होता है कपड़े पहनना, और जो ये और जो उन्होंने जो ख़ास तरह के जो कपड़े पहने हुए थे एक्चुअल में वो था क्या कि वो उनका Last Lesson था, तो वो एक प्रकार का वो एक सम्मान के रूप में कि वो आज उनका Last Lesson है और आज वो अपने Last Lesson को भी उसी तरीके से पढ़ाएंगे जैसे कि वो पहले पढ़ाया करते थे। तो एक तरीके से इस वजह से उन्होंने वो एक ख़ास तरह के कपड़े पहने हुए थे। And the village people had gathered there to express their gratitude towards him. और देखिए ग्रेटिट्यूड का मतलब होता है धन्यवाद, आभार। और जो गांव के जो लोग थे वहाँ पर वो इसलिए इकट्ठा हुए थे कि उन्होंने इतने साल तक उस स्कूल में पढ़ाया है, तो वहाँ पर वो एक तरीके से उनका धन्यवाद देने के लिए वहाँ पर आए थे। And to show their respect for their country and their language. और एक एक तरीके से जो अपने देश के प्रति, अपनी लैंग्वेज के प्रति जो रेस्पेक्ट है वो उस चीज़ को वहाँ पर शो करने के लिए आए आए हुए थे। M Hamel criticise himself and the people of Alsace. देखिए क्रिटिसाइज का मतलब होता है आलोचना करना, बुराई करना। अब एम हैमल यहाँ पर खुद की आलोचना करते हैं, बुराई करते हैं, और इसके साथ साथ अल्सेस के जो लोग हैं उनकी भी वो आलोचना करते हैं, बुराई करते हैं। देखिए होता क्या है। While Franz was thinking of all this he heard his name called out. जब फ्रांस ये सब सोच रहा था तभी उसका नाम बुलाया जाता है। And it was his turn to recite. देखिए रिसाइट का मतलब होता है दोहराना, रटना। अब जो है उसकी बारी थी जो भी काम, जो भी होमवर्क उसके टीचर ने दिया था उसको रिसाइट करने की, दोहराने की।
He he would have given he would have given anything to be just able to say the rule loud and clearly. और और, और उन्होंने उससे कहा कि जो भी तुम्हें कुछ आता है वो तुम यहाँ पर ज़ोर से और क्लियरली बताओ। But unfortunately he got mixed up on the first words. देखिए यहाँ गॉट मिक्सड अप का मतलब क्या है, कंफ्यूज्ड, और अनफॉर्चुनेटली का यहाँ अर्थ है दुर्भाग्यवश। लेकिन दुर्भाग्यवश पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो गया इन शब्दों पर। क्यों? क्योंकि उसको कुछ भी याद नहीं था, इस वजह से वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया और उसको एक भी शब्द नहीं आता था। He was ashamed and stood holding his desk. देखिए अशेम्ड का मतलब होता है लज्जित होना, बहुत शर्मिंद शर्मिंदा महसूस करना। He was ashamed and stood holding his desk. वो बहुत ज़्यादा लज्जित हो गया, बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हो गया और अपने डेस्क को बहुत कसकर पकड़ कर ही खड़ा रहा। M Hamel said that he would not scold him. और एम हेमल ने कहा कि वह उसे बिल्कुल भी नहीं डांटेंगे। He criticized the people of Alsace for their bad habit of putting off learning for some time in the future. देखिए पुट ऑफ का मतलब होता है टालना, यानी कि किसी चीज़ को आज ना करके कहीं किसी दूसरे दिन करने की सोचना। अब एम हेमल ने कहा, सॉरी अब एम हेमल ने जो है अल्सेस के लोगों की भी आलोचना की। क्यों? क्योंकि जो अल्सेस के जो लोग हैं उनकी ये बहुत गंदी आदत है कि वो किसी भी चीज़ को, यानी कि जो भी उन, काम दिया जाता था उनको स्कूल में, वो कभी भी उसको समय पर नहीं करते थे, हमेशा टाल दिया करते थे और ये कहते थे कि फ्यूचर में हमारे पास बहुत समय है, इसको आगे पढ़ लेंगे। इस वजह से एम हेमल ने जो है अल्सेस के लोगों की आलोचना की। He blamed their parents for not taking interest in their studies. और इसके साथ साथ उन्होंने उनके पेरेंट्स पर भी ये आरोप लगाया कि उन्होंने भी कभी भी इंटरेस्ट नहीं लिया उनकी पढ़ाई की ओर। देखिए ब्लेम का मतलब होता है आरोप लगाना। He also blamed himself for this, और sorry he also blamed himself for this. और उन्होंने अपने आप पर भी इस चीज़ के लिए आरोप लगाया। क्यों? क्योंकि होता क्या था, often he sent the students to water his plants और gave them a holiday when he had wanted to go fishing. क्योंकि जब भी वो उनको पौध अपने पौधों में पानी डाल पानी डलवाना होता था तो वो अपने स्टूडेंट्स को पौधों में पानी डालने के लिए भेज देते थे। और अगर कभी भी जब वहाँ के उनके स्टूडेंट्स ने उनसे छुट्टी मांगी तो वो उन्होंने कभी भी उनको छुट्टी देने से मना नहीं किया, वो उनको छुट्टी दे देते थे जब भी उनके छात्रों को यानी कि फ्रेंड्स को जो है मछली पकड़ने जाना होता था। यानी कि यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो एम हैमल है वो आलोचना करते हैं अपनी भी, स्टूडेंट्स के पेरेंट्स की भी और स्टूडेंट्स की भी। क्यों? क्योंकि उन्होंने कभी भी चीज़ों को सीरियस जो है सीरियसली नहीं लिया और उन्होंने जो है जो काम उनको दिया जाता था वो उसको हमेशा टालते रहते थे। और एम हैमल जो है कभी भी अपने छात्रों को मना नहीं करते थे, जब भी उनको छुट्टी बच्चों को चाहिए होती थी तो वो उनको छुट्टी भी दे दिया करते थे, इस तरीके से। इम्पोर्टेंस ऑफ मदर टंग, देखिए मातृभाषा का महत्व, मदर टंग का मतलब होता है मातृभाषा। M Hamel then talked about the French language. अब एम हैमल ने फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में बात की। He called it the most beautiful, the clearest and the most logical language in the world. और उन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज को संसार की सबसे खूबसूरत, सबसे स्पष्ट और सबसे जो है समझने आ, आसानी से समझ में आने वाली भाषा कहा। यानी एक तरीके से उन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज की तारीफ़ की। He wanted the people of France to treasure their language. देखिए ट्रेजर का मतलब है किसी का और किसी को किसी का महत्व समझना। वह फ्रांस के लोगों से चाहते थे कि वह अपनी लैंग्वेज के महत्व को समझें, उसके उसके उसको बहुत जो है उसको सीरियसली लें। अकॉर्डिंग टू हिम, उनके अनुसार, whenever the people of a particular nation are enslaved, as long as they are attached to their language, it is as if they have the key to their prison. देखिए यह एनस्लेव का मतलब होता है गुलाम बना लेना। अब वो आगे कहते हैं कि जब भी किसी देश के लोगों को गुलाम बनाया जाता है तो जब तक वो अपनी भाषा से जुड़े हुए रहते हैं, ये ऐसा है मानो उनके पास एक प्रकार की की है उस उस जेल से निकलने की। देखिए प्रिजन का मतलब होता है जेल। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक जो है यहाँ पर मैं आपको कुछ समझाना चाहूँगा। देखिए एक जो लैंग्वेज होती है, मदर टंग होती है, वो कैसे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है अपने देश के लोगों को आज़ाद करवाने में। हम जो है थोड़े इसको इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में रहते हैं। देखिए जब हम यानी कि भारत जो है जब अंग्रेज़ों का ग़ुलाम था तो उस वक्त था क्या कि हम इतने एजुकेटेड नहीं थे, लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे लोग एजुकेटेड होते गए, यानी कि जब उनको अपनी मदर टंग के बारे में के बारे में अच्छे से पता चला, जब उन्होंने उनको महत्व दिया, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने ही लैंग्वेज में अंग्रेज़ों के प्रति जो है जो भी गलत जो नीतियाँ अंग्रेज़ हमारे विरुद्ध बनाते थे, उन्होंने उसको अपनी किताबों में लिखना शुरू किया, अपनी ही ओन लैंग्वेज में शुरू किया।
अब इससे हुआ क्या कि जो जो लोग धीरे धीरे पढ़ रहे थे उन्होंने अंग्रेज़ों की उन नीतियों को समझना शुरू कर दिया। और फिर हम आगे देखते हैं कैसे उन सभी ने देश को आज़ाद करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो जो मदर टंग होती है वो गुलामी की दास्तां को तोड़ने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। The last lesson. M Hamel opened a grammar book and taught them their last lesson. अब एम हेमल ने ग्रामर की बुक खोली और उनको अपना Last Lesson पढ़ाना शुरू किया। Franz was amazed to see how well he understood everything. देखिए अमेज्ड का मतलब होता है हैरान होना, चकित होना। अब फ्रांज जो है ये देखकर बहुत हैरान हो गया कि जो भी एम हेमल उसको पढ़ा रहे हैं वो सब अच्छे से समझ में आ रहा है। Franz thought that probably he never paid much paid much attention in the class and that M Hamel had never explained everything with so much patience. अब फ्रांज ने सोचा कि शायद उसने कभी भी क्लास में जो है अच्छे से ध्यान नहीं दिया, जिस वजह से जो एम हेमल थे वो भी उसको इतनी इतनी मतलब पेशेंस के साथ हर चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर पाते थे। देखिए पे मच अटेंशन का मतलब होता है ध्यान देना। यहाँ पे इन लाइंस का क्या मतलब है वो मैं भी आपको समझाता हूँ कि देखिए ये बात आपको पता होगी, जब स्टूडेंट्स जब पढ़ाई में इंटरेस्ट लेते हैं तो टीचर भी ऑटोमेटिकली ही पढ़ाने में इंटरेस्ट लेता है। अगर आप पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं लेंगे तो टीचर भी उतने इंटरेस्ट से नहीं पढ़ा पाएगा। तो यहाँ पर यही बात फ्रेंड्स कह रहा है कि हमने शायद कभी भी पहले पढ़ जो है अपनी क्लास में इतना ध्यान नहीं दिया और इस वजह से जो एम एम एल थे वो भी उन चीज़ों को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाते थे। लेकिन आज जो है हम अपनी पढ़ाई को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस हैं, इस वजह से जो है आज एम एम एल इतने अच्छे से हर चीज़ को एक्सप्लेन कर पा रहे हैं। After that they had a lesson in writing. उसके बाद उनको लिखने का काम दिया गया। M Hamel had brought new copies for them that day. उस दिन एम हेमल उनके लिए कुछ नई कॉपीज़ लेकर आए थे। Everyone was immersed in their work. देखिए इमर्स्ड का यहाँ मतलब होता है मगन हो जाना, किसी चीज़ में डूब जाना। हर कोई अपने काम में बिल्कुल मगन हुआ पड़ा था, यानी कि अपने जो भी उनको काम दिया गया था उस काम में डूबा हुआ था, बहुत तल्लीनता से, यानी कि बहुत गहराई से वो उस काम को कर रहे थे। Even the little children sitting in the last class were tracing their were tracing their fish hooks as if that was French too. यहाँ तक कि जो छोटे बच्चे थे जो कि क्लास में पीछे सीट पे बैठे हुए थे और जो कि अपने फिश हुक को ढूंढ रहे थे, वो भी मानो ऐसे लग रहे थे जैसे कि वो भी फ्रेंच हों।
यानी कि उन वो, वो सब भी पढ़ाई को सीरियस ले रहे थे। द फाइनल गुड बाय, अंतिम विदाई। ऑल दिस वाइल, ठीक है, ऑल दिस वाइल का मतलब है इसी बीच या ये सब रहते हुए। All this while M Hamel sat motionless in his chair, और इसी बीच एम हेमल अपनी सीट पर जो है बिल्कुल चुपचाप बैठ गए और ऐसे ही बैठ रहे। मोशनलेस का मतलब होता है बिल्कुल भी कुछ ना करके बिल्कुल मोशनलेस हो जाना, यानी कि बिल्कुल भी गति ना होना। वो अपनी सीट पर बिल्कुल चुपचाप बैठे हुए थे और बिल्कुल भी हिल-डुल नहीं रहे थे। Franz thought that M Hamel wanted to imprint this classroom scene in his mind. देखिए, इम्प्रिंट का मतलब होता है ए, मन में बैठा लेना। अब फ्रांस ने सोचा कि एम हेमल जो है हर चीज़ को, क्लासरूम में जितनी भी चीज़ें थीं वो उसको अपने दिलो दिमाग में बैठाना चाहते थे। For forty years he had given his faithful service to the school, और चालीस सालों तक उन्होंने बहुत ज़्यादा स्कूल के लिए जो है अपना अपनी सर्विस दी है, यानी कि बहुत ईमानदारी से चालीस साल तक यह स्कूल में काम किया है। And now his sister was packing their stuff. देखिए, स्टफ का मतलब होता है सामान, और ऊपर जो उनकी बहन थी वो उनके सामान को पैक कर रही थी। All this must have been really heart breaking for him, ये सब उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग होगा। देखिए, क्योंकि ये सब हो रहा था तो हार्ट ब्रेकिंग का मतलब होता है दिल को तोड़ देने वाला। तो ये सब जो भी वहाँ पर जो है सिचुएशन थी, ऐसा लग रहा था कि मानो वो हर एक का दिल तोड़ रही हो। Finally they had a lesson in history, और अंत में उन्होंने हिस्ट्री, जो हिस्ट्री का लेसन, इतिहास का एक लेसन पढ़ा। Everybody became emotional towards the end, हर कोई इस एंड की ओर जो कि हो रहा था, क्योंकि अब एम हेमल जो हैं अगले दिन जाने वाले थे, तो हर कोई बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया था। सम इवन स्टार्टेड क्राइंग, और कुछ ने तो यहाँ तक कि रोना भी शुरू कर दिया। But M Hamel had the courage and patience to hear, यहाँ देखिए हेयर के साथ साथ एक वर्ड और आएगा, वो है tell. But M Hamel had the courage and patience to hear and tell every lesson to the last. लेकिन एम हेमल के अंदर बहुत ही ज़्यादा करेज था, बहुत ही ज़्यादा, देखिए करेज का मतलब होता है साहस और पेशेंस का मतलब होता है सब्र, धैर्य, धीरज। लेकिन एम हेमल में बहुत ज़्यादा करेज था, बहुत पेशेंस था कि उन्होंने शुरू से लेकर आखिर तक हर लेसन को अच्छे से पढ़ाया।
फाइनली अंत में, as the church clock struck twelve, M Hamel stood up. और जैसे ही चर्च, चर्च की घड़ी ने बारह बजाए, ठीक है, स्ट्रक का मतलब होता है समय के बारे में बताना। जैसे ही चर्च क्लॉक ने बा-, बारह बजाए, यानी कि जैसे ही बारह बजे, M Hamel stood up, M Hamel खड़े हो गए। It was very evident that he had become emotional too. देखिए एविडेंट का मतलब होता है स्पष्ट, और ये बिल्कुल बहुत ही स्पष्ट था, बहुत ही बिल्कुल साफ दिख रहा था कि वह भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए थे। ही ट्राइड टू स्पीक, उन्होंने बोलने की कोशिश की, बट चॉक्ड, लेकिन बोल नहीं पाए। उनका गला जो है रुंध गया था, गला बंद गया था, जैसे कि मान लो सांस ना आ रही हो। ठीक है, चौक का मतलब होता है गला रुंध जाना, गला बंध जाना। जैसे कि अक्सर देखा होगा आपने, जब, अ, ऐसा मन करे कि आपको रोना आ रहा हो और रो, आप रो ना पाओ और ऐसा लगे कि गले पर आपके बहुत ज़्यादा दबाव बन रहा है, तो उसको चौक कहते हैं। तो उन्होंने बोलने की कोशिश की लेकिन बोल नहीं पाए। ऐसा लग रहा था कि मान लो उनका गला बंद गया है, रुंध गया है। Then he turned to the blackboard and wrote as large as he could, Vive la France, which means long live France. और अब वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े और जितना बड़ा वो लिख सकते थे उन्होंने लिखा वीवे ला फ्रांस, जिसका मतलब था कि फ्रांस जिंदाबाद। He then dismissed the class signalling everyone to leave. फिर उन्होंने क्लास को ख़त्म कर दिया और वो कुछ भी नहीं बोले और ब्लैक बोर्ड की तरफ ही उनका मुंह था और उन्होंने हाथ से इशारा करके हर एक को कहा कि अब आप जा सकते हो। That's all for the story, The Last Lesson by Alfonso Daudet. And the next video we will discuss the questions and answers of the chapter. तब तक के लिए keep practicing, keep learning and don't forget to subscribe, like and share my channel. Thank you.